नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स आज जो देखने वाले हैं वो हो जाएगा अपना BA 2nd Semester वालों के हिस्ट्री का लेक्चर नंबर सोलह, ठीक है। यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी अपना देखने को मिलने वाला है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारे जैसे कि जो कह सकते हैं मुगल साम्राज्य की नींव पड़ चुकी थी, ठीक है। और फ्रेंड्स हमने बाबर के सारे के सारे युद्ध भी देख लिए, है ना। कौन कौन से युद्ध देखे थे? बाबर का पानीपत का युद्ध पंद्रह सौ छब्बीस में, उसके बाद खानवा का युद्ध आया था, ठीक है, पंद्रह सौ सत्ताईस में। उसके बाद चंदेरी का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ अट्ठाईस में, उसके बाद आया था अपना मैदर चंदेरी का युद्ध हुआ मेदिनी राय के बीच में, और उसके बाद आया था छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उसके बाद आया था उनतीस का घाघरा का युद्ध, ठीक है। तो इस प्रकार से चार युद्ध लड़े थे बाबर ने, तो चारों की चारों आपको याद होने चाहिए, है ना, चारों के चारों को याद होने चाहिए। एक बार रिपीट कर देते हैं, उसके बाद हम क्वेश्चन की ओर चलते हैं, ठीक है। रिपीट कर देंगे तो आपको भी याद, बहुत याद हो जाएगा और हमको भी क्या हो जाएगा भाई, रिवाइज कर देंगे आपके लिए, ठीक है, मतलब हम भी आपके लिए समझा देंगे। तो बात करते हैं बाबर के कौन कौन से युद्ध थे, तो एक बार रिपीट कर लेते हैं, ठीक है। बाबर के कौन कौन से युद्ध थे तो एक बार क्या कर लेते हैं भाई, रिपीट कर लेते हैं। बाबर का पहला जो युद्ध जो हुआ था वो हुआ था पंद्रह सौ छब्बीस में, ठीक है। अगर सेकंड युद्ध की बात करते हैं तो सेकंड युद्ध एक साल के बाद पंद्रह सौ सत्ताईस में। फिर थर्ड जो युद्ध हुआ था वो हुआ था पंद्रह सौ अट्ठाईस में, और जो चौथा हो जाता है युद्ध वो हो जाता है पंद्रह सौ उनतीस में। लगातार इसने युद्ध किए थे, कितने लगातार युद्ध किए थे। अगर आपको याद रहेगा कि पानीपत का युद्ध जो प्रथम था वो किसने लड़ा था, बाबर ने, तो आपको बिल्कुल याद रहने वाला है सीक्वेंस बाई पंद्रह छब्बीस, पंद्रह सत्ताईस, पंद्रह सौ अट्ठाईस, पंद्रह सौ उनतीस में लगातार युद्ध किसने किए पानीपत युद्ध के बाद, वो किए थे बाबर ने, ठीक है। किस किस के बीच ये देख लो, ये तो सब बाबर ने ही है, तो यहां पर लिख दो बाबर, ठीक है, तो बाबर ही तो कर ही रहा है सभी में, ठीक है। अब यहां पर सेकंड वाला देखना है, सेकंड वाला कौन था, तो पंद्रह छब्बीस में कौन था, लोधी वंश का अंत हुआ था, अंतिम शासक कौन था, इब्राहिम लोधी, ठीक है। उसके बाद आया था, आता था युद्ध पंद्रह सौ सत्ताईस का, जो किसके बीच था, खानवा का युद्ध था। कौन सा, खानवा का युद्ध हुआ था, किस किस के बीच, राणा के बीच, बाबर और राणा के बीच हुआ था खानवा का। ध्यान रखना, यह है खानवा, यह है पानीपत वाला, ठीक है। उसके बाद युद्ध होता है पंद्रह सौ अट्ठाईस में, जो किसके बीच होता है, ये होता है मेदिनी राय के बीच। कौन सा, चंदेरी का, चंदेरी का युद्ध, ठीक है। उसके बाद होता है लास्ट उनतीसवां घाघरा का था, किस किस के बीच हुआ था, अफगानों के बीच और राणा के बीच हुआ था, अफगानों और राणा के बीच हुआ था घाघरा का। तो आपको सीक्वेंस बाय याद होने चाहिए, पानीपत, खानवा, उसके बाद चंदेरी और घाघरा। किसने लड़े थे, बाबर ने लड़े थे, ठीक है। किस किस के बीच हुआ था यह भी आपको याद हो गया, इब्राहिम के बीच हुआ था पानीपत का, राणा के बीच हुआ था खानवा का, मेदिनी राय के बीच हुआ था चंदेरी का, और खा-, और अफगानों के बीच हुआ था घाघरा का, ठीक है।
तो आपको रिवाइज हो गए तो बाबर के चारों के चारों युद्ध आपको याद होने चाहिए। अब बढ़ते हैं आगे की ओर। अब बढ़ेंगे, हमारा जो सोलहवां क्वेश्चन हो जाता है वो कहता है खानवा का युद्ध भारतीय इतिहास के निर्णायक युद्ध में से एक है। इस कथन की क्या करना है भाई, विवेचना करना है। या क्वेश्चन देखने को इस प्रकार से मिल सकता है, खानवा के युद्ध के महत्व को बताइएगा, या बाबर ने राजपूतों को कैसे पराजित किया इसके बारे में बताइए, या खानवा के युद्ध के कारणों पर प्रकाश डालिए। जो खानवा के युद्ध के कारण थे उनको यहां पर प्रकाश डालना है। तो ये स्टार्ट होता है हमारा उत्तर, आपको मैंने बता रखा है, बॉक्स में आपको लिखना ही लिखना है, ठीक है। कोई भी क्वेश्चन की, कोई भी क्वेश्चन का आंसर दो तो बॉक्स में उसकी जानकारी लिख देना, ठीक है, नंबर आपको अच्छे मिल जाएंगे। बात करते हैं उत्तर, तो उत्तर यहां पर क्या है, ध्यान रखना खानवा है यहां पर, ठीक है, खानवा, खानवा यहां पर खानवा का युद्ध, ठीक है। तो खानवा के युद्ध के बारे में देखने वाले हैं। आपको पता है खानवा का युद्ध कब हुआ था, बाबर का सेकंड युद्ध था 1527, ठीक है, बाबर और राणा के बीच। पानीपत के युद्ध के पश्चात बाबर ने मेवाड़ के राणा सांगा के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी। यह युद्ध खानवा के युद्ध कहलाता है। यह 1527 ईस्वी में हुआ था, ठीक है, वही दे रखा है। तो खानवा के युद्ध हेडिंग डाली, उसके बारे में लिख दिया कि भाई पानीपत के युद्ध के बाद बाबर ने कौन सा युद्ध किया है, राणा सांगा के बीच युद्ध किया है, घमासान युद्ध हुआ था, खानवा का युद्ध कहलाता है, 1527 में हुआ था। फिर बात करते हैं खानवा के युद्ध के कारण। खानवा के युद्ध के कारण कौन कौन से हो जाते हैं, इनको देख लेते हैं। तो पहला कारण जो हो जाता है वो हो जाता है राणा सांगा की महत्वाकांक्षा। राणा सांगा कैसा शासक था, एक महत्वाकांक्षी शासक था, बहुत ही शक्तिशाली इसकी सेना थी, विशाल सेना थी कह सकते हैं, और दिमाग भी इसका क्या था, तेज था। राणा सांगा एक बहुत ही महत्वाकांक्षी शासक था, वह बहुत शक्तिशाली था और अनेक राज्य का आधिकारिक विस्तार करना चाहता था। सॉरी, अनेक नहीं, अपने, ठीक है, वह अपने राज्य का आधिकारिक विस्तार करना चाहता था। उसकी महत्वाकांक्षा एक हिंदू राज्य की स्थापना करना थी अपनी। इस महत्वाकांक्षा के कारण उसने बाबर जैसे शक्तिशाली से युद्ध करने का प्रयास किया था कि भाई हमारा जो राज्य होगा वो कैसा होगा, हिंदुत्व राज होगा। इसके अनुसार, हिंदुत्व राज्य की स्थापना के अनुसार इन्होंने क्या किया, बाबर से युद्ध किया। बाबर कैसा था, बाबर उसको राणा सांगा को पता था कि बाबर एक शक्तिशाली शासक है, कह सकते हैं शक्तिशाली है। क्यों है? क्योंकि इसके पास तोपें हैं, है ना। तोपों का सबसे पहले प्रचलन किसने किया था, बाबर ने ही किया था, चलाई थी, ठीक है। आगे देखते हैं, तोपें दगवाई थी, पूछता है एग्जाम में एमसीक्यू में कि भाई सबसे पहले तोपें किसने दगवाई थी, तो वह हो जाता है बाबर। राणा सांगा की बढ़ती शक्ति।
एक कारण ये भी था, कौन सा? खानवा का युद्ध क्या कारण था? राणा सांगा की बढ़ती हुई शक्ति को देखकर बाबर क्या हो रहा था? भयभीत हो रहा था। तो भाई देखो, बाबर ने स्वयं ही राणा को एक शक्तिशाली शासक माना है। बाबर जानता था कि जब तक राणा जैसे शक्तिशाली जीवित हैं तब तक भारत पर विजय पाना मात्र स्वप्न है। राणा के मा, राणा के मालवा और गुजरात पर कब्जा करने के बाद बाबर को उसकी शक्ति का एहसास हुआ। राणा के मालवा और गुजरात पर कब्जा करने के बाद उसकी शक्ति का एहसास हुआ बाबर के लिए। बाबर के इसी भय से, बाबर के इसी भय से उसे अपनी शक्ति बढ़ाने पर मजबूर कर दिया था। इसी भय से बाबर को, सॉरी, कह सकते हैं बाबर के इसी भय से उसे अपनी शक्ति बढ़ाने का मजबूर कर दिया था। किसके लिए? राणा के लिए। ठीक है, क्योंकि इसके पास तोपें वगैरह थी, शक्तिशाली शासक था कह सकते हैं, जिसके पास तोप है वो दूर से मारेगा, जिसके पास घोड़े हैं वो पास जाएगा, है ना। तो शक्तिशाली कौन, कौन हुआ? बाबर। इसीलिए राणा ने बहुत शक्तिशाली सेना तैयार की थी। अब नेक्स्ट कार्ड होता है बाबर द्वारा दिल्ली पर कब्जा। बाबर ने जब पानीपत का युद्ध विजय कर दिल्ली तक राणा को उसकी शक्ति का एहसास हुआ। जब दिल्ली जीत ली तब राणा को क्या हुआ? उसकी शक्ति का एहसास हुआ। राणा अब तक सोच रहा था कि बाबर इब्राहिम पर विजय पाने के पश्चात वापस चला जाएगा और बाबर के जाने के पश्चात दिल्ली के तख्त पर कब्जा कर लेगा। कौन? आ, कह सकते हैं राणा। परंतु बाबर ने स्वयं ही तख्त पर बैठकर वहाँ अपने वंश की नींव डाल दी, है ना। मुगल साम्राज्य की नींव किसने डाली थी? बाबर ने ही डाली थी। नेक्स्ट जो कारण था वो हो जाता है बाबर के अनुसार राणा के उसके राणा ने उसके साथ विश्वासघात किया। एक कार्ड ये भी है जो मैंने आपको बताया था इससे पहले वाली वीडियो में। बाबर के अनुसार राणा के राणा ने उनके साथ विश्वासघात किया था। किसके? बाबर के साथ। तुजुक ए बाबरी, जो तुजुक ए बाबरी किताब है उसमें दे रखा है मैं बाबर ने एक पत्र की विवरण दिया है जिसके अनुसार राणा ने बाबर को इब्राहिम के विरुद्ध युद्ध के लिए आमंत्रित किया था कि आप आइए और इब्राहिम लोदी जो है उससे युद्ध कीजिए, और उसे सहायता का आश्वासन भी पर, आश्वासन भी दिया था कि अगर आप इब्राहिम लोदी से युद्ध करोगे तो हम आपके क्या करेंगे, सहायता करेंगे। परंतु पानीपत के युद्ध में उसने बाबर की कोई सहायता नहीं की। बाबर के अनुसार राणा ने उसके साथ विश्वासघात किया था। एक कारण ये भी हो जाता है युद्ध का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हो जाता है अपना, वो जाता है बाबर के दूसरे सफल कारण, बाबर के दूसरे सफल कारण। बाबर ने दिल्ली के तख्त पर कब्जा करने कर, आ, करके ही संतोष नहीं किया, परंतु उसने कालपी, धौलापुर, बयाना एवं आगरा पर भी कब्जा किया। और आगरा पर आपको पता ही अपने बेटे हुमायूं को बैठाला था और दिल्ली पर किससे बैठाला था? दिल्ली पर बैठा दिया था अपने बहनोई के लिए। राणा को बाबर के ये आक्रमण अपना अपमान लगे। राणा जो था उसको बाबर के जो आक्रमण हुए थे कापिल पे, धौलपुर पे, आगरा पर, ये किसके अपमान लगे? अपने आप पर अपमान लगा कि अरे बाबर तो क्या कर रहा है, आक्रमण कर रहा है और अपने क्षेत्रफल को बढ़ा रहा है। तो राणा को क्या हुआ? राणा को अपमान लगा क्योंकि वह इन क्षेत्रों को अपने प्रभाव में मानता था कि क्षेत्र हैं वह वह मेरे हैं, है ना। कौन मानता था? राणा। हटा काल हो जाता है, अफगानों ने राणा को प्रोत्साहित किया। अफगानों ने क्या किया था? राणा को प्रोत्साहित किया था कि आप क्या करो, बाबर से युद्ध करो। बहुत से अफगानी बाबर के, बाबर से पराजित होकर राणा की शरण में आ गए थे। जो अफगानी थे, बहुत सारे अफगानी, अफगानी के बीच युद्ध हुआ था, आपको पता ही है, ठीक है। बहुत से अफगानी बाबर से पराजित होकर राणा के शरण में आ गए थे और वे सदैव बाबर के विरुद्ध राणा को उकसाते रहते थे। सहन खां मेवाती एवं महमूद लोदी भी बे, बे अफगानी थे जो अपनी सेना लेकर राणा से आ मिले थे। कौन थे? ये देखिएगा, हसन हसन खां मेवाती और महमूद लोदी, ठीक है। अगर आपको याद ना भी रहे नाम तो भी कोई दिक्कत नहीं है, तो डायरेक्ट क्या लिख दो, अफगानी लिख दो, ठीक है। डायरेक्ट अफगानी लिख दो कि अफगानी हो, अफगानी थे, कुछ अफगानी थे जिन्होंने सेना लेकर राणा में मिला दी थी, ठीक है, इस प्रकार से लिख सकते हैं। अब देखते हैं युद्ध वर्णन के बारे में, किसके? युद्ध के वर्णन के बारे में यहां पर देखते हैं। उपयुक्त दिए गए कारणों में खानवा का युद्ध पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में हुआ। राणा सांगा एक बड़ी सेना के साथ आगरा पहुंचा। बाबर सीकरी से 20 मील दूर खानवाह में राणा का सामना करने के लिए तैयार हो गया। राणा की विशाल सेना और शक्तिशाली सेना देखकर बाबर की सेना में भय और घबराहट फैल गई, परंतु बाबर स्वयं एक समझदार सेनापति था। उसने कसम खाई कि यदि वह इस युद्ध में विजयी हुआ, इस युद्ध में विजयी हुआ तो कभी मदिरा को हाथ नहीं लगाएगा। अरे मदिरा भाई शराब, यहां पर भी कसम खाई जा रही है वो भी शराब की, वाह। मदिरा को हाथ नहीं लगाएगा। बाबर के उत्साह प्रदान करने वाले भाषणों ने उसके सैनिकों के मनोबल को बढ़ाया। बाबर के उत्साह प्रदान करने वाले जो भाषण थे उसने सैनिकों के मनोबल को बढ़ाया और उसने वीरता का संचार किया। उसके सैनिक अपने सैनिक सेनापति की आज्ञा मानने के लिए तैयार हो गए और बाबर के उत्तेजित भाषणों के कारण बाबर की छोटी सी सेना ने अपनी संपूर्ण शक्ति से युद्ध दिया और युद्ध किया और बहुत बड़ा यादगार युद्ध हुआ। इसमें क्या हुई? बाबर की हुई विजय और राणा सांगा की क्या हुई? हार हुई। ठीक है, तो इस प्रकार से खानवा का जो युद्ध था हमने यहाँ पर देख लिया। बहुत ही इजी है, आराम से आप लिख सकते हो इनको, बस इनकी हेडिंगों पर कुछ ज्यादा फोकस देना है। ठीक है, हेडिंगों पर क्या करना है, कुछ ज्यादा फोकस करना है। और जिस किसी को इसकी पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ कहाँ मिलेगी? पीडीएफ मिलेगी हमारी साइट नीचे आपको यहाँ पर चलते हुए मिल रही है पट्टी पे, कि आप अगर इस इन किसकी भी तैयारी करते हो, किसी की भी इसमें से तैयारी करते हो, ठीक है, चाहे आप railway, NTPC, BA, MA, MSc, ठीक है, सभी के आपको नोट्स कहाँ मिलते हैं, साइट दे रखी है W W W paper hacker dot in, तो वहां जाके आप बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट भी पढ़ सकते हैं। ऐप लोगे, अगर आप ऐप लोगे, ठीक है, तो आपको क्या पढ़ेंगे, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ेंगे, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ेंगे। अगर आप नोट्स लोगे, ठीक है, अगर आप नोट्स लोगे तो आपको भाई पे करना पड़ेगा। ठीक है, तो लाइक करना वीडियो को, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। तो फ्रेंड्स जय हिंद, जय भारत।